प्रोलम आता है तो सबसे पहले हम master में जा कर customer master में जाते हैं और उसके बाद में फिर उसका सारा detail हम create करते हैं create करने के बाद उस customer का नाम जो भी है सारा detail यहां भर देंगे और vehicle info पर click करेंगे यहां पर add vehicle आएगा add vehicle पर यहां पर frame number डालेंगे और all dealer पर tick करके search करेंगे जो भी नाम यहां पर आएगा यहां पर click करके और यहां नीचे select करेंगे और उसके बाद में फिर सबसे नीचे save कर देंगे फिर यह problem फिर जाकर job card बना सकते हैं